Hello everyone, welcome to Krishna study point. <clears throat> प्यारे बच्चों, आज हम गुणोत्तर श्रेणी को शुरू करने जा रहे हैं। गुणोत्तर श्रेणी यानी कि geometrical progression, GP इसको शॉर्टकट में कह सकते हैं, उसकी पहली वीडियो है। और इसमें हम जानेंगे <clears throat> कि GP का जो कंसेप्ट है वो क्या है, डेफिनेशन क्या है, और जो उसके स्टार्टिंग टर्म्स हैं, नोटेशंस हैं, वो क्या-क्या हैं, और फिर उसके बाद हम क्वेश्चंस पर भी चर्चा करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आ, कुछ ऐसी चीज़ों की जो बताती हैं कि ये डेफिनेशन क्या है इसकी। सबसे पहले एक रेशियो वर्ड आप लोग समझते होंगे, ठीक है। रेशियो को हिंदी में अनुपात कहते हैं। अनुपात का मतलब है, मान लीजिए मुझे ए और बी का अनुपात निकालना है तो ए रेशियो बी यानी ए अपॉन बी, इस तरह से लिख सकता हूँ, ठीक है। ये इसी वर्ड पर डिपेंड है। डेफिनेशन क्या है कि जो भी नॉन जीरो एलिमेंट होंगे, नॉन जीरो एलिमेंट, जीरो को छोड़कर, ठीक है, नॉन जीरो एलिमेंट और उनका जो रेशियो है हमेशा, ठीक है, T one, T two, T three, T four and dot dot dot, these are non zero elements belongs to natural number also in integers. आगे वाले टर्म का पीछे वाले टर्म के साथ रेशियो, आगे वाले टर्म का पीछे वाले टर्म के साथ रेशियो, आगे वाले टर्म का पीछे वाले टर्म के साथ रेशियो अगर बराबर है तो these elements are in GP, ठीक है। ये एक गुणोत्तर श्रेणी बनाते हैं। क्या कहा, जहां समांतर श्रेणी में इनका माइनस करने की बात हो रही थी, डिफरेंस की बात कर रहे थे, कॉमन डिफरेंस सेम होना चाहिए था। यहां पर हम बात करेंगे कॉमन रेशियो की। कॉमन रेशियो अगर सेम है तो तुरंत ही हम कह देंगे कि ये क्या है, एक GP है। जो अब notation की बात अगर मैं करना चाहूँ तो यहाँ पर भी ए का मतलब फर्स्ट टर्म है, जैसा कि आपको एपी में मिला था। यहाँ पर डी ना होकर के क्या मिलेगा, टी एन का मतलब भी वही है, एनथ टर्म, एन का मतलब भी नंबर ऑफ टर्म है। बस जो आर है वहां कॉमन डिफरेंस डी होता था, यहां रहेगा R T two upon T one, या यूं कह सकते हैं कि T N plus one upon T N. आगे वाले पद में से पीछे वाले पद में डिवाइड रेशियो निकालना है बस उसके साथ, ठीक है। तो ये आपका क्या कहलाएगा, कॉमन रेशियो कहलाया जाएगा। एस एन का मतलब वही sum of n term, sum of n term, ठीक है। ये आपको एकदम क्लियर हो जाना चाहिए। एक बार फिर से समझ लीजिए, वो सारे के सारे एलिमेंट्स जो एक दूसरे के साथ डेफिनेट रेशियो बनाएंगे, एक ही, एक ही रेशियो, सबके साथ कॉमन रेशियो एक ही मिलेगा, तो वो एलिमेंट्स किसमें कहलाते हैं, GP में कहलाते हैं। यहाँ पर भी ए का मतलब फर्स्ट टर्म है, टी एन का मतलब एनथ टर्म है, एन का मतलब नंबर ऑफ टर्म है, आर का मतलब T two upon T one, यानी कि कॉमन रेशियो निकालना है तो आगे वाले टर्म में से पीछे वाले टर्म के हिसाब से निकाल लीजिए, ठीक है, रेशियो निकालना।
एस एन का मतलब आज भी वही है, सम ऑफ एन टर्म, यानी कि जो नोटेशंस के जो टर्म्स थे वो अभी भी वही हैं, केवल डी की जगह पर कौन नया आ गया है, <clears throat> आर आ गया है। अब आपको क्या करना है, अब मैं इसके कुछ फॉर्मूले भी लिख रहा हूँ। जैसे टी एन के फॉर्मूले, एस एन के फॉर्मूले वहाँ पर आ, समांतर श्रेणी में कुछ थे, <clears throat> अब यहाँ पर कुछ बदल जाएंगे। वो ऐसे स्टूडेंट जो पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लें और पीछे की वीडियोस को यानी कि एपी की वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए, वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा। ऐसे स्टूडेंट्स जो कोई भी बुक के सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चंस और उन्हें कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम आती है, पूछना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे रखा है, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पर आप अपने मैसेजेस छोड़ दीजिए कि इस एक्सरसाइज का, इस वाली बुक का ये क्वेश्चन हमको पूछ-, पूछना है या उस एक्सरसाइज को और अच्छे से समझना है, तो हम आपको गूगल मीट का लिंक या ऑनलाइन क्लासेस, जूम वगैरह इस तरह के प्लेटफॉर्म से आपको ऑनलाइन, अ, क्लास ले करके आपके जो शंकाएं हैं, समाधान है, उनको दूर कर देंगे। कोशिश कीजिए, ये मेरा अपना एक पैटर्न है पढ़ने का, आप पूरे वीक पढ़िए, प्रॉब्लम्स को इकट्ठा कीजिए, फिर किसी एक दिन एक घंटे की क्लास में उनको प्रॉब्लम्स को क्लियर कर लीजिए, तो समय भी बचेगा और साथ ही साथ <clears throat> स्व अध्ययन की यानी कि सेल्फ लर्निंग प्रोसेस भी आगे आएगी। चलिए देखते हैं अब इसके कुछ फॉर्मूलेज। अब ध्यान दीजिएगा, टी एन एनथ टर्म अगर आपको GP में निकालना है तो फॉर्मूला होता है ए आर की power n minus one, A R की पावर है ये एन माइनस वन। <clears throat> यही आपका एल भी हो सकता है, अंतिम पद ही तो एनवा पद हो सकता है, उसके लिए भी फॉर्मूला ए आर की power n minus one. Clear है वाली बात। जहां पर आर की वैल्यू क्या होगी, जहां where r equals to T two upon T one या T n plus one upon T n, ठीक है। यानी आर की वैल्यू कहां से आ रही है, आगे वाले पद से और पीछे वाले पद का रेशियो निकल कर आ रही है। आर स्टैंड्स फॉर रेशियो। और ए क्या है आपका, ए है आपका फर्स्ट टर्म, ए क्या है आपका फर्स्ट टर्म है, जो भी आपको गिवन है, ठीक है। चलिए अभी एक दो सवाल देखते हैं इसका, फिर उसके हिसाब से आपको क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। देखिए प्यारे बच्चों, क्वेश्चन है हमारे पास two four eight sixteen and dot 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 का नाइनटीन्थ टर्म आपको फाइंड करना है। सबसे पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये आप पता लगाइए कि क्या ये GP है। तो देखिए ज़रा आर की वैल्यू निकालिए, आर फोर अपॉन टू या एट अपॉन फोर या सिक्सटीन अपॉन एट, आगे वाले पद में पीछे वाले पद से भाग कर दीजिए, रेशियो निकल के आ जाएगा। क्या ये हर बार दो आ रहा है? बिल्कुल सही बात है, हर बार दो आ रहा है। कॉमन रेशियो सेम है, सेम आ रहा है, तो इसका मतलब ये GP में है। ए कितना है, फर्स्ट टर्म कितना है, टू, यानी आर की वैल्यू आ गई टू और ए की वैल्यू आ गई टू। जहां एपी में समांतर श्रेणी में दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट होती थी, एक तो फर्स्ट टर्म ए और कॉमन डिफरेंस डी।
फिर सारी चीज़ें आप निकाल लेते थे, चाहे जब उनसे खेलते रहते थे। सेम तरीके से यहाँ पर भी होगा। GP में भी दो ही चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एक तो ए और एक आर, यानी रेशियो आ गया। बस कॉमन डिफरेंस ने किसकी जगह ले ली, रेशियो की जगह, ठीक है। कॉमन डिफरेंस की जगह रेशियो आ गया। बस आपको चाहिए nineteenth term, T nineteen. T N का फॉर्मूला है ए आर की पावर एन माइनस वन, तो ए आर की पावर नाइनटीन माइनस वन, एन की जगह पर नाइनटीन है ना, तो नाइनटीन माइनस वन वैल्यू लगाइए। ए की वैल्यू है टू और आर की वैल्यू भी है टू की पावर नाइनटीन माइनस वन का मतलब हो गया एट्टीन, ठीक है। अब ये भी तो टू की पावर वन है और गुणा में घातें जुड़ जाती हैं। अगर ये कुछ बेसिक कंसेप्ट्स आपके क्लियर नहीं है तो basic maths की सीरीज है, प्लेलिस्ट पे जाकर के आप देख सकते हैं और बहुत अच्छे से सीख सकते हैं। तो ये आपका हो गया टू की पावर नाइनटीन, ठीक है, एट्टीन हो गया, वन हो गया, टू की पावर नाइनटीन। तो that is the right answer of this question कि ये जो उन्नीसवां पद है इस GP का वो कितना आएगा, टू की पावर नाइनटीन आएगा, ठीक है। सॉल्व किया जा सकता है इसको, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है, साइंटिफिकली आपने लिखा हुआ है, बहुत अच्छा है। अब अगला फॉर्मूला इसी का देखिए जरा ध्यान से, अंत से एनवा पद कैसे निकालेंगे, अंत से एनवा पद कैसे निकालेंगे। जो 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 फॉर्मूले आपने एपी में पढ़े थे वो सबके सब फॉर्मूले यहाँ पर GP में भी आएंगे, जो चेंजेस हैं बस उनको आपको ध्यान से रखना है। अंत से एनवा पद मैं बताता भी चल रहा हूं, अंत से एनवा पद जहां एपी में ये था L minus N minus one into D, जहां एल क्या था लास्ट टर्म, यहां क्या हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा अंत से एनवा पद एल अपॉन आर की पावर एन माइनस वन। ध्यान देना इसमें और इसमें, प्रारंभ से एनवा पद है आपका ए आर की पावर एन माइनस वन, जबकि अंत से एनवा पद है एल अपॉन आर की पावर एन माइनस वन, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन इस पर भी देखते हैं जरा। देखिए एक क्वेश्चन और लिया है, eight four two and dot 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 one upon one twenty eight का अंत से छठवां पद यानी सिक्स्थ टर्म आपको निकालना है। लास्ट से लास्ट टर्म आपको दे रखा है, अंत से छठवां पद आपको निकालना है। आपको दिख रहा है कि GP घटती हुई जा रही है, है ना, छोटी होती जा रही है, पहले एट फिर फोर फिर टू, इस तरह से। ए की वैल्यू बताओ जरा, एट है। अच्छा एल की वैल्यू पूछूं आपसे तो one upon one twenty eight है। अच्छा आर बताओ मुझको, आर कैसे निकालेंगे, T two upon T one, four upon eight, तो कितना आ जाएगा वन बाई टू आ गया। आर की वैल्यू है वन बाई टू, एल की वैल्यू है one by one twenty eight और एन आपको दे रखा है कि सिक्स्थ टर्म आपको निकालना है। फॉर्मूला आप जानते हैं, अंत से आपको निकालना छठवां पद, अंत से सिक्स्थ टर्म इक्वल्स टू क्या आएगा भाई बता फॉर्मूला, एल अपॉन आर की power n minus one, N कौन है, सिक्स है, तो सिक्स माइनस वन, ठीक है। वैल्यू लगा दीजिए, एल की वैल्यू है, ध्यान से कैलकुलेशन करिएगा, GP में ध्यान से कैलकुलेशन करिएगा, क्योंकि वहां तो प्लस माइनस की बात होती थी तो कहीं ना कहीं चीज़ें फिट हो जाती थी, अपने आप भी तुम्हें पता चल जाता था कहाँ गलती हुई। यहाँ बहुत मुश्किल रहा करेगा क्योंकि डिवाइड हो रहा होगा या मल्टीप्लाई हो रहा होगा, तो इसलिए यहाँ बहुत सावधानी पूर्वक आप कैलकुलेशन करिएगा और बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा इन सब की। तो एल की वैल्यू है इतनी, one upon one twenty eight ही रखी। अब आर, आर है आपके पास वन बाई टू और उसकी पावर है कितनी, सिक्स माइनस वन यानी कि फाइव, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। तो one upon one twenty eight upon one upon two की पावर फाइव यानी एक बटा बत्तीस हो गया, ठीक है। इसको भी सॉल्व करेंगे, बत्तीस ऊपर एक सौ अट्ठाईस नीचे, बत्तीस ऊपर एक सौ अट्ठाईस नीचे, बत्तीस चौका एक सौ अट्ठाईस, एक बटे चार आ गया। आपको अगर ऐसे ही कैलकुलेशन करनी है जैसे मैंने कर दी फटाफट से, तो भाई आपको कम से कम चालीस पचास तक पहाड़े याद करने पड़ेंगे, फिर कोई परेशानी नहीं। और जिसको याद नहीं हो रहे हो तो टेलीग्राम ग्रुप पर लिंक है, आप वहाँ पर एड्रेस ले सकते हैं और एक किलो बादाम, एक किलो छुआरे, एक किलो किशमिश, काजू, मुनक्का सब पैक करा करके आप मेरे पास भेज दीजिए, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये अब आपका समझ में आ गया, ये आपका क्या हो गया, वन बाई फोर हो गया। दो टाइप के हमने क्वेश्चंस को यहाँ देख लिया। अभी जरा एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, फॉर्मूला आपके पास क्या हेल्प मिला, पहला फॉर्मूला आपके पास आ गया T N equals to A R की पावर एन माइनस वन, और अंत से एनवा पद आपके पास आ गया एल अपॉन आर की पावर एन माइनस वन, ठीक है। अच्छा, अब जब हम आगे क्वेश्चंस को करेंगे तो उसमें छठवां पद, पांचवा पद, चौथा पद, इस तरह से बातें आएंगी। तो मैं आपको देखिए कंपेरेटिव पढ़ाता चलूंगा, जल्दी याद भी होता जाएगा, यानी एपी का आपका रिवीजन भी होता चलेगा। अगर मान लीजिए मैं एपी की बात करूं, एपी की, तो एपी के टर्म आप कैसे लेते थे, A, A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus four D, यही तो थे, एन डॉट डॉट डॉट, इसी तरह से तो लेते थे। अब आप देखिए जरा GP में टर्म आप कैसे लेंगे, A, A R, A R square, A R cube, A R की power four and dot dot dot. Clear ये वाली बात। ये आपका first term T one, T two, T three, T four, T five and dot dot. आपको दिख रहा है ना, बस पावर जो आर की पावर है वो कम हो जाएगी। यहाँ पर भी है आर, लेकिन आर की पावर कितनी है, जीरो है। ये आर की पावर वन, देखिए zero one two three four इस तरह से तो बढ़ रहा है। अब आर की पावर जीरो का मतलब कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, इसलिए उसको लिखा नहीं गया। क्लियर है वाली बात। ऐसे ही यहाँ पर भी, यहाँ पर भी डी था, डी था ए प्लस ज़ीरो डी था, अब वो ज़ीरो से मल्टीप्लाई हो रहा है तो वो गायब हो गया, ठीक है। तो ये बात आपको अच्छे से समझ लेनी है कि ये इस तरह की सीरीज बन रही है। तो GP में आप टर्म क्या मानेंगे, A, A R, A R square, A R cube, A R की पावर फोर। बात समझ में आ रही है? चलिए एक क्वेश्चन मैं देखो बोल रहा हूँ, अभी सुनते रहिएगा और फिर मैं उसको यहाँ notation करूंगा। आप लोगों ने इसे लिख लिया होगा। कहीं भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप वीडियो को पॉज कर लिया करिए, स्क्रीनशॉट लिया लिया करिए, और इवन मैंने तो आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन भी छोड़ रखा है, आप उसको डाउनलोड करके रख लीजिए, जब आपको मौका मिले आप तुरंत उसको देख लीजिए बहुत अच्छे से। स्लो लग रहा है स्पीड करके देख लीजिए, स्पीड लग रहा है स्लो करके देख लीजिए, ठीक है। हमारी ओर से आपके लिए फुल सुविधा है। और कहीं भी कोई भी आप चेंजेस चाहते हैं, कोई अपने विचार हैं, कोई थॉट हैं, कोई सुझाव हैं, कोई शिकायतें हैं, तो आप कमेंट में निश्चिंत होकर के कह सकते हैं, या टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके वहां पर भी आप अपनी बात रख सकते हैं। सहृदय सभी का स्वागत है। हमारा उद्देश्य है सब पढ़ें सब बढ़ें, ठीक है। चलिए अब मैं एक क्वेश्चन बोल रहा हूँ, ध्यान से इसे सुनिएगा। किसी गुणोत्तर श्रेणी का प्रथम पद एक है। उन्होंने बोला है कि the first term of an GP, एक GP का फर्स्ट टर्म जो है वो वन है, तो ऑब्वियसली बात है कि एक ही वैल्यू हो गई, ठीक है। आप ध्यान से देखिए कैसे notation मैथमेटिकली लिखा जाता है। थ्योरेटिकली क्वेश्चन को पढ़ रहा हूँ और मैथमेटिकली देखिए कैसे लिख रहे हैं। एक एक छोटी छोटी लाइन में तोड़ दिया करो क्वेश्चन को, बहुत आसान बन जाता है, डरना नहीं है बस उससे। यदि श्रेणी के तीसरे और पांचवें पदों का योगफल, भाई तीसरा और पांचवा पद का योगफल जो है वो 90 कहा गया है, पांचवें पदों का योगफल 90 है, तो सार्वानुपात ज्ञात कीजिए। आपको रेशियो ज्ञात करना है, हिंदी में इसको सार्वानुपात कहते हैं, कॉमन रेशियो को, ठीक है। कॉमन रेशियो ये मतलब आर। जो हिंदी वाले बच्चे हैं, बहन भाई हैं, वो आप लोग थोड़ा सा इंग्लिश में भी पढ़ना शुरू कर लीजिए। मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों को, हालांकि आपको दिखता होगा कि आपके लायक सारी चीज़ें हैं, लेकिन कोशिश कीजिए अभी से हैबिट डालिए, क्योंकि ट्वेल्थ के बाद आपको हिंदी में मैथमेटिक्स कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है। अब देखिए T three plus T five की बात आई। अब देखिए बताइए कैसे आप यहाँ टी थ्री की वैल्यू लगाएंगे। टी थ्री का मतलब हो गया ए आर की पावर टू, तीसरा पद है तो पावर दो हो जाएगी, ठीक है। ऐसे ही पांचवा पद है तो पावर कितनी आएगी, चार। क्यों आ रही है, एक कमी का तो फॉर्मूला है, ए आर की power N minus one. T three लगाना है तो थ्री माइनस वन यानी ए आर की पावर टू हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनको क्वेश्चंस को कर सकते हैं। अब देखिए जरा कैसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को हम। ए की वैल्यू तो वन है तो केवल आर स्क्वायर प्लस आर की power four equals to ninety हो गया, ठीक है। या यूं कह सकता हूं मैं इसको कि आर की power four plus R square minus के नाइन्टी इक्वल्स टू जीरो। अब देखिए ये आर स्क्वायर के टर्म में क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, नाइन्टी के ऐसे फैक्टर घटा करके एक आ जाए। बताइए दस ने नब्बे मुझे मालूम है, टेन इंटू नाइन यानी आर की power four plus ten R square minus nine R square minus के नाइन्टी इक्वल्स टू जीरो। यहाँ से आ जाएगा R square common, R square plus ten minus के nine common R square plus ten.
ठीक है, इक्वल्स टू ज़ीरो। तो आर स्क्वायर माइनस के नाइन और आर स्क्वायर प्लस के टेन इक्वल्स टू ज़ीरो आ गया। ये हो नहीं सकता, क्यों नहीं हो सकता? इसके लिए आपको Comlex number पढ़ना चाहिए, पीछे हमने वीडियोस आपको बता रखी हैं, ठीक है। अब आर स्क्वायर माइनस का नाइन बचता है तो इसको देख लीजिए, आर स्क्वायर माइनस के नाइन बराबर जीरो, तो आर की वैल्यू आ गई साहब प्लस माइनस के थ्री, ठीक है। आर की वैल्यू कितनी आ गई, प्लस माइनस के थ्री आ गई। तो यही बस आपसे पूछा था, कॉमन रेशियो बता दीजिए, तो that is the right answer of this question. I hope कि आपको इस टाइप के क्वेश्चन अब समझ में आ गए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे आगे के क्वेश्चंस की बात करेंगे, थोड़े से प्रैक्टिस की भी बात करेंगे, फिर इसके और फॉर्मूलेज की भी बात करेंगे। एपी की सीरीज चल रही है, आपने देख ही लिया होगा, और जो भी कुछ क्वेश्चंस हैं आप लोग अगर टेलीग्राम ग्रुप पर डाल देंगे तो उससे भी रिलेटेड कोई वीडियो अगर समेकित करके बनानी होगी तो हम बना करके डाल सकते हैं। और इसी प्रकार से आप लोग अपने दोस्तों को, अपने सहपाठियों को, या जो भी ऐसे लोग हैं जिनको ज़रूरत है इस तरह के चैनल की, मैथमेटिक्स की, तो आप उनको शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर कोई टाइम आपका खर्च नहीं किया जाएगा, सिर्फ स्टडी, स्टडी एंड स्टडी। तो आप उनको कह सकते हैं चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और यूं ही अपने चैनल को प्यार देते रहिए, बने रहिए हमारे साथ। Thank you so much, bye bye.